दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 10 विषय Sanskrit का सिलेबस। 30% जो घटा है उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स हट गए हैं अब आपके, और 70% जो बचा है उसमें हमें Sanskrit Class 10th में क्या-क्या पढ़ना है। दोस्तों, मैंने सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस पहले डाल रखे हैं चैनल पर, तो कमेंट आ रहे थे कि Sanskrit से भाई क्या दुश्मनी है, तो Sanskrit का भी वीडियो हमने कहा चलिए बनाते हैं Sanskrit का वीडियो। इसके अलावा जिस भी सिलेबस या जिस भी टॉपिक जो भी विषय आप पढ़ते हो, अगर आपका सिलेबस चैनल पर उपलब्ध नहीं है तो बस एक सा कमेंट मार दीजिएगा, आपका सिलेबस आपके सामने रख दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे हम Class 10th हाई स्कूल यानी कि विषय Sanskrit कोविड नाइन्टीन के चलते क्या कम किया गया है। तो यहाँ पर आप पढ़ पा रहे होंगे कोविड नाइन्टीन के कारण समय पर विद्यालय में पढ़ाई शुरू नहीं हो पाई है, 30% पाठ्यक्रम कम किया गया है। वो क्या कम किया गया है, चलिए मार लेते हैं थोड़ा सा जूम। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि सबसे पहले Sanskrit गद्य भारती में क्या हटाया गया है। Sanskrit गद्य भारती में हटाया गया है हमारा उद्भिच्छ परिषद, और दूसरा चैप्टर हटाया गया है कार्य व साधयेयम देहम व पातयेयम। तीसरा चैप्टर हटाया गया जीवन निहतम वने। ये तीन चैप्टर Sanskrit गद्य भारती से हटा गए, हटा दिए गए हैं दोस्तों। अब देखते हैं हम Sanskrit पद्य पीयूषम यानी कि जो पद्य होता है Sanskrit में उसमें क्या क्या हटाया गया है। तो उसमें हटाया गया वृक्षाड़ा चेतनत्वम, शांति सौ-, सौख्यम और जीव्याद भारत वर्षम। ये तीन चैप्टर हटे हैं, तीन, अ, पद्य हटे हैं Sanskrit पद्य पीयूषम से। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं कथा नाटक कौमुद-, कौमुदी, जो कथा होती है, जो नाटक होते हैं Sanskrit में, उसमें हटाया धैर्य धनाम ही साधवा। दूसरा चैप्टर हटाया भोजस्य शल्य चिकित्सा, और तीसरा हटाया ज्ञानम पूत तरम सदा। तो ये हमारे चैप्टर हटे हैं। अब फिर से हम वापस चलते हैं और देखते हैं अपना वो सिलेबस जो कि अब आपको पढ़ना है, 70% सिलेबस जो आपका बचा हुआ है। यहाँ पर आप पढ़ पा रहे होंगे कि उपर्युक्त के अतिरिक्त यानी कि जो 30% सिलेबस हटाया गया है उसके अतिरिक्त 70% पाठ्यक्रम निम्नलिखित है या निम्नवत है। कक्षा 10 Sanskrit पूर्णांक 100। इस विषय में 70 अंक की लिखित परीक्षा होगी। 30 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन विद्यालय के स्तर पर किया जाएगा। संपूर्ण पाठ्यक्रम के आधार पर प्रश्न पत्र में वास्तुनिष्ठ प्रश्नों का भी उल्लेख होगा, यानी कि बहुविकल्पी प्रश्न भी पूछे जाएंगे तथा उसके उत्तर के रूप में 3 या 4 उत्तर प्रश्न पत्र में अंकित होंगे। उनमें से एक उत्तर सही होगा, उसका उल्लेख पुस्तिका में छात्र को अंकित करना होगा तथा उनका अंक विभाजन निम्नवत होगा। देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे आपके Sanskrit में, यानी कि Sanskrit कक्षा 10 के पेपर का पैटर्न क्या होगा। तो सबसे पहले हम देख सबसे पहला है हमारा खंड का गद्य, पद्य और आशु पाठ। इसमें सबसे पहले गद्य खंड का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना होगा आपको, सात नंबर का प्रश्न, दो नंबर का संदर्भ और पाँच नंबर का अनुवाद। फिर पाठ सारांश आपसे पूछा जाएगा किसी चैप्टर का गद्य से, चार अंक पाठ सारांश के होंगे। ये प्रश्नों के प्रकार हैं जिससे प्रश्न पूछे जाएंगे और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके बाद मैं आपको चैप्टर्स बताऊंगा इसी वीडियो में, जो कि अब आपको पढ़ने हैं। जो चैप्टर हट गए हैं वो मैंने अभी आपको ऊपर सिलेबस में बताए हैं। अब पद्य में देखते हैं तो पद्य में क्या पूछा जाएगा। पद्य की संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या करनी है। दो नंबर का संदर्भ, पाँच नंबर की व्याख्या, सात नंबर का पूरा प्रश्न है। दूसरा है सूक्तियों की संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या। जो Sanskrit में सूक्तियां होंगी इनकी संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या करनी है। संदर्भ एक नंबर का, दो नंबर की व्याख्या, तो तीन नंबर का पूरा प्रश्न होगा। फिर होगा किसी एक श्लोक का Sanskrit में अर्थ, पाँच नंबर का किसी एक श्लोक का Sanskrit में ही अर्थ आपको लिखना होगा, ये पाँच नंबर का होगा। आशु पाठ में देखते हैं तो आशु पाठ में क्या है, पात्र का चरित्र चित्रण हिंदी में करना है, चार नंबर में आएगा ये। किसी पात्र का चरित्र चित्रण करना है, पाँच नंबर सॉरी चार नंबर का। फिर लघु उत्तरीय प्रश्न Sanskrit में आपको हल करने हैं, एक या दो, इसके लिए आपको पाँच नंबर मिलेंगे। खंड खा अब आता है Sanskrit की व्याकरण, अनुवाद और रचना। व्याकरण, अनुवाद और रचना। व्याकरण में पूछा जाएगा आपका प्रत्याहारों का सामान्य परिचय एवं वर्णों का उच्चारण स्थान, दो नंबर का प्रश्न इस पर आएगा। फिर संधि में हल संधि, अब यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है आप पढ़ सकते हैं, अनुस्वारस्य यसी यही परस्वर्ण, तीन नंबर का प्रश्न। विसर्ग संधि, विसर्जनी विसर्ज विसर्जनीयस्य सा सस जुषो रू हशिचा, ये आपके पूरे क्वेश्चन आएंगे हमारे संधि से, तीन नंबर के प्रश्न आएंगे। फिर शब्द रूप में, शब्द रूप में आपके पुल्लिंग पितृ गो राजन, स्त्रीलिंग में नदी धेनु वधु और नपुंसक लिंग में वारी मनस किम यद, ये शब्द रूप होंगे। दो नंबर के प्रश्न इससे आएंगे। फिर देखते हैं हम धातु रूप में, धातु रूप में इन सभी से आ बा जो पर इसमें पर इसमें पद भू पा वस स्था और बा में आत्मन आत्मनेपद वृद्ध जन, दो नंबर के प्रश्न इससे आएंगे। एक और टॉपिक बचता है सा उभय पद नी और दा, तो तीन टॉपिक से दो नंबर के प्रश्न आएंगे। अब समास में देखते हैं क्या आएगा। समास में समासों के विग्रह सहित उदाहरण, अवयवी और दिगु और बहुव्रीहि समास आपके सिलेबस में है। अवयवी भाव, दिगु और बहुव्रीहि। फिर देखते हैं हम कारक। कारक में क्या होगा कि कारक में विभक्ति निम्न सूत्रों के आधार पर कारक विभक्ति का ज्ञान एवं प्रयोग, ये सभी आपके चार प्रकार के सूत्र रहेंगे जो कि कारक विभक्ति में उपयोग किए जाएंगे। इससे दो नंबर का एक प्रश्न आएगा। ये चल रहा है हमारा Sanskrit व्याकरण का सिलेबस।
इसके बाद हम देखते हैं प्रत्यय में त, त्व, प्य, तुमना, टाप, अनियर, दो नंबर के प्रश्न और वाच्य परिवर्तन से भी दो नंबर का प्रश्न। अनुवाद में होगा हिंदी अनुच्छेद का Sanskrit में अनुवाद, छह नंबर का प्रश्न। हिंदी पैराग्राफ दिया जाएगा, हिंदी का एक पैसेज दिया जाएगा, उसका आपको Sanskrit में अनुवाद करना है, छह नंबर का ये प्रश्न होगा अनुवाद पर आधारित। फिर देखते हैं हम रचना। रचना में हमें पढ़ना है निबंध, कम से कम आठ वाक्य निबंध लिखना होगा हमें Sanskrit में। इसके लिए हमें आठ नंबर मिलेंगे, कम से कम आठ वाक्य होने चाहिए आपके निबंध में। ये किस पर निबंध हो सकते हैं? जनसंख्या पर हो सकता है, पर्यावरण पर हो सकता है, स्वास्थ्य, शिक्षा एवं यातायात के नियम की जानकारी हेतु प्रश्न निबंध के रूप में पूछे जा सकते हैं या पूछे जाएंगे। फिर नेक्स्ट है हमारा Sanskrit शब्दों का वाक्यों में प्रयोग। आपको कुछ Sanskrit शब्द दिए जाएंगे जिसका आपको वाक्यों में प्रयोग करना होगा। चार नंबर का ये प्रश्न आएगा। अब देखते हैं पाठ्य पुस्तक कौन सी आपकी है। लिखा हुआ है कि निम्नलिखित पाठ्य पुस्तकों के सम्मुख अंकित पाठ्य वस्तु माध्यमिक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित अंश पाठ का अध्ययन करना होगा। देखिए Sanskrit व्याकरण में आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। Sanskrit व्याकरण व्याकरण में प्रत्याहारों का सामान्य परिचय एवं उच्चारण स्थान। अभी मैंने आपको बताया कि प्रश्न किस किस तरह के आएंगे। अब मैंने आपको बता, अब बता रहा हूँ कि Sanskrit व्याकरण का सिलेबस क्या है। प्रत्याहारों का सामान्य परिचय एवं उच्चारण स्थान, फिर संधि, व्यंजन, विसर्ग संधियों का परिचय एवं अभ्यास, समास होंगे आपके अवयवी भाव, दिगु और बहुब्रीहि, फिर कारक होंगे कारक एवं विभक्ति परिचय, पांचवा होगा वाच्य परिवर्तन, अनुवाद में सामान्य नियमों के सहित अभ्यास, कारक एवं विभक्ति ज्ञान, अनुवाद अभ्यास। फिर सातवां होगा प्रत्यय। प्रत्यय के बाद शब्द रूप, संज्ञा, सर्वनाम तथा संख्यावाचक शब्दों के तीनों लिंगों के रूप में, धातु रूप, परस्मैपद, आत्मनेपद तथा उभय पद धातुओं के रूप, Sanskrit पदों का वाक्यों में प्रयोग, Sanskrit के जो वाक्य होंगे उनकी शुद्धि जिसे पंक्चुएशन कहते हैं, फिर Sanskrit में निबंध, विद्या या सदाचारा, परोपकारा, सत्संगति, अहिंसा परमो धर्म, ये सभी टॉपिक हो सकते हैं आपके निबंध के। राष्ट्रीय एकता, अनुशासनम, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, इन पर आपके निबंध पूछे जा सकते हैं। फिर आता है Sanskrit भाषा महत्वम, पर्यावरणम, दूरदर्शनम, जनसंख्या, पर्यावरण, शिक्षा, यातायात के नियम की जानकारी हेतु निबंध के रूप में पूछे जाएंगे। तो ये ऊपर सभी इन्हीं से संबंधित टॉपिक हैं, जनसंख्या से या पर्यावरण से या स्वास्थ्य शिक्षा से या यातायात के नियम से, इन्हीं पर आधारित ये सारे टॉपिक हैं।
जिन पर आपका निबंध पूछा जा सकता है। अब देखते हैं हम कि आपको कौन-कौन से चैप्टर्स अब आपके सिलेबस में बचे हुए हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का। तो सबसे पहले हम देखते हैं Sanskrit गद्य भारती। इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई दे। तो Sanskrit गद्य भारती में Sanskrit साहित्य पर एक दृष्टि, वैदिक मंडल मंडला चारणम चरणम, तो इसमें कवि कुरुगुल कालिदासा चैप्टर है। फिर नैतिक मूल्यानि, विश्व कवि रविंद्र, आदिशम आदि शंकराचार्य, फिर है हमारा Sanskrit भाषया गौरवम, मदन मोहन मालवीय, लोकमान्य तिलक, गुरु नानक देव और दीन बंधु दीन बंधु ज्योतिबा फुले। ये चैप्टर हमारे Sanskrit गद्य भारती के जो अब आपको पढ़ना है, जो कि आपके 70% सिलेबस के अंतर्गत आते हैं, जिससे प्रश्न आएंगे यूपी बोर्ड परीक्षा 2021 में। Sanskrit पीयूषम में देखते हैं, Sanskrit पद्य पीयूषम में आपकी जो चैप्टर है, लक्ष्य वेद परीक्षा, सूक्ति सुधा, विद्यार्थीचर्या, गीता मृतम, ये चार चैप्टर हैं हमारे Sanskrit पद्य पीयूषम में। फिर कथा नाटक कौमुदी जो आपकी पाठ्य पुस्तक होगी, उसमें महात्मना इस संस्मरणानि, कारुणिको जीमूत वाहना और यौतुका पापस्यच अवयम भारतीय, ये सारे चैप्टर आपके कथा नाटक कौमुदी में होंगे। एक बार आप देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, जो कि सिलेबस आपका है Sanskrit पद्य, Sanskrit गद्य भारती का, Sanskrit पद्य पीयूषम का और कथा नाटक कौमुदी का। इसके अलावा आप यूपी एमएसपी पर जब जाएंगे, यूपी यूपी एमएसपी पर जब जाएंगे, यूपी एमएसपी पर जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है यूपी बोर्ड की, आपको वहां पर कक्षा दस के सभी सब्जेक्ट्स का सिलेबस डाउनलोड करने को मिल जाएगा। तो वहां से आप डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद इसके बाद आंतरिक मूल्यांकन है, तो आंतरिक मूल्यांकन कैसे होगा ये आपके कॉलेज वाले आपको अच्छे से बताएंगे। तो ये था हमारा पूरा सिलेबस Sanskrit का। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का सिलेबस चाहिए हो कि कितना हमें पढ़ना है और कितना नहीं पढ़ना है 2021 के लिए, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye. ये ज़रूर याद रखना कि कौन से चैप्टर हटे हैं। Sanskrit गद्य भारती से ये तीन चैप्टर हटे हैं, Sanskrit पद्यभूषण से ये तीन और कथा नाटक कौमुदी से तीन चैप्टर, टोटल नौ चैप्टर हमारे सिलेबस से हट गए हैं। Thank you and bye bye.